एक बर सारे विवर्स को हाई कर दो बोल दो हाई विवर्स आप लोगोंने मेरे चैनल सब्सक्राइब किया है कि नहीं नहीं किया है तो आप ही कर दीजिए लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए बोल दो सारा सब कुछ बोल दो बोल दो नहीं बोलोगे Hello everyone, good afternoon, कैसे हैं आप सब I hope कि आप सब लोग बहुत अच्छे हैं और मैं भी as usual बहुत अच्छी हूँ So welcome back to my channel and welcome to another vlog आज का vlog स्टार्ट कर डियू मैं थोड़ा सा लेट, अभी बज रहा है दुपहर के दो दो भी बज चुका है, टू फाइव हो रहा है और अभी तक हमारा आज लंच नहीं हो है क्योंकि पारिस तो हो ही रही है परसों से ही तो आज तो सुबह से थोड़ा बहुत फिर भी धूप था मैंने ब्लैंकेट भी निकाली है क्योंकि कल रात को इतना जादा ठंड लग रही थी न तो सौरब भी काप रहा था, मैं भी काप रही थी बेटशिट से और काम नहीं जल रहा था एक्चुली न ब्लैंकेट तो सारे है और जब हम लोग नॉइडा में रहते थे वहाँ पे खतरनाग ठंड भी होती थी, तो 6 किलो रूई का एक पापा ने गद्दा बना के देखे गए थे, वहीं पे नॉइडा पे ही, तो वह भी यहाँ पे यूज कर सकते लेकिन यहाँ पे इतना ठंड होता नहीं है, विंटर में भी, तो साइध 6 किलो का गद्दा यूज नहीं हो तो हलकी फुल के ब्लैंकेट्स जो है, उनमें से एक ब्लैंकेट मैंने सुबह के टाइम पे धूप में डाली थी, कि थोड़ा सा उसको धूप मिल जाए, उसके बाद फिर रात के टाइम पे ओड़ सको, क्योंकि पूरा दिन इतना ठंड नहीं लग रहा है, देखे जैसे आउड भी आ गई है, आसमान में, पारिज भी स्टार्ट हो ही गई है, अलकेट किसी ड्रिजलिंग स्टार्ट हो गई है, और नहाद आके अभी मैं लंच की तयारी कर रही थी, अभी तक मेरा लंच आज बना नहीं है, क्योंकि आज दीदी लेट आए थी काम पे, तो दीदी आज आई लेट, लगबख सारे दस बजे के असपल दीदी आए, उसके बाद फिर सौर अभ रेडी होके जीम गया, फिर मैं भी थोड़ा सा घर पे एक्सरसाइज वगेरा कर लिया, उसके बाद सोची रहे थी कि नहाने जाओ, इतने में देखा कि बारा बज गया है जो कुछ-कुछ चीजे लेकर आते हैं उसके जीम के लिए, तो वो सब कुछ चीजे लेकर आया है, और वो सब को सैनिटाइस करने के बाद, फिर मैं रोटी बना लिया है, हाँ, मैंने रोटी बना लिया है, दूद देखे गया था, वो भी मैंने गरम कर लिया है, यहाँ पर केसरोल में रोटी है और चॉपिंग तो मैंने करके रखी ती तो यहां पे मैंने उसको बॉइल भी जड़ा दिया है आज लंच में बनाने वाली हूं आलू अड़ी और जो पका हुआ जैक फूट का बीज होता है ना सीड्स उसका एक सबजी तो यहां पे ना साड़े चीजों को एक साथ अचैसे काटके धोके यहां पे मैंने के लिए डाल ङुटी तो यह थे सबख्ट हो गया है और साथ और साथा अंदा भी मैंने का ने के लिए क्ला मेरा एक यह वाला हम सॉस्पयैं जो मैंने दिखाए थी ना आपको यह लेकिए इस पति लेका ना हैंडल जो छूटने ही वाला था अल्मोस्त तो यह फाइनली चूट गया है और इसको अभी ना कर्ची से पकरना पड़ रहा है थैंक गड़ की चाई फगेडा कप में डालते टाइम यह टूटा नहीं है अधर्वाइस बहुत बहुत मैं बनाऊंगी लंच और इस रूम में काम कर रहा है तो उसका दर्वाजा रूम का विद्बंद है क्योंकि उसका एक बहुत ही इंपोर्टन प्रेजेंटेशन उसको देना है इसलिए मुझे बोला कि तुम लॉप करोगे तो दर्वाजा बंद कर देना तो मैंने दर्वाज प्रेजेंटेशन अभी होगा एक घंटा यानि एक घंटा अभी वह बीजी रहेगा तो मैं खानावना बना के फिर आराम से बैठ के आप लोगों से बात करती हूं तो चलिए तब तक मैं लंज बना लेती हूं आरपी की एक क्रेसिपी आप लोगों से मैं शेयर कर देती हूं मैंने गैस पे कड़ा जड़ा दिया है और यह सेबजी में बनाऊंगी घी में तो यहां पे बहुत ही कम एक चमच के आसपास मैंने घी डाल दिया है क्योंकि ऑईल से जाधा ना घी में फाइदा होता है घाना क्योंकि टाइम भी कम है तो यह देखे जीरा जैसे थोड़ा सा फ्राइब हो जाए ना इसमें डाल देना है चॉप किया हुआ लैसुन साथ में हरी मिल्ची प्यास और टमाटर करी पत्ता सबकुछ एक साथ जो लोग ऑफिस जाते हैं या तो पील सुबे के टाइम पे उसके मैं आप लोग पर बना के लिखाऊंगी इस मसाले से बहुत जादा ओयल फोड़ा यानि ओयल फोड़ने तब इसको हमें चलाते रहना है ऐसा बिल्कुल भी कुछ नहीं है पटापा के लिए में बना दूंगी तो टमाटर और त्यांस अच्छे से गल जाए इसलिए मैं डाल में और दो लिखे पाऊडर तो फील आविए प्ले पाऊडर विदुल के बारा और वहीद के पनी मть इसलिए फोड़ी से अद्रवी पैस्ट निममें इसलिए हैता जोड़ी सी हमों में प्रिकह प्दर मुषक है नहीं इसमें आक्पी पाऊज़् सा जार कर दूंगी तो देखिए यह भी थोड़ा सा हॉल्मोस्ट सॉफ्ट बन गया है अब इसमें डाल देते हैं बॉइल किया हुआ अर्पी आलू और जैक्रूट के सीर्ज अब इसारे मसाले को अच्छे से मीडियम फ्लेम में हमें पकाना है ताकि सब्जी पगने के साथ साथ इसका जो फ्रेग्नेंस और फ्लेवर है वह भी अच्छे से उबार के आए कि मसाला हमने बहुत ही कम डाली है इतना जादा आपको शायद मिलेगा नहीं फ्रेग्नेंस या तो फिर लुब भी शायद इसना अच्छा नहीं आ सकता है लेकिन मेरा मानिये बहुत हिल्दी है और बहुत ही फिटाफट से बन जाता है कुछ देख चलाने के बाद तेक सकते कि सब्जी का कलर्ड और टेक्स्टर थोड़ी सी चेंज हो गई है तो इसको और ज्यादा नहीं पकाना है इसमें थोड़ी सी करब मसाला डाल देंगे और डाल देंगे इसमें थोड़ी सी घी बिल्कुल ना के बड़बर ताकि यह कच्छा सा फ्रेग्नेंट साय क्योंकि मसाला इतना डाले नहीं है इस वज़े से बस दो तिन डॉप घी का मैंने डाल दिया है और गैस को करके इसको थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं और फिर ढख के रख देते हैं दो से तीन मिनिट के लिए या तो फिर मैसिमाम पांस मिनिट के लिए और रोटी पराथा पूरी किसी के साथ भी आप इसे खा सकते बहुत बढ़िया वालता है अभी टाइंग हो रही है तूफॉट और आता गंटा भी मुझे नहीं लगा मेरा लंज बन के रेडी हो गया है घर पे ये रेसिपी जरूर ट्राइक करना ट्रस्ट में बहुत टेस्टी बनता है और हेल्दी तो है ही क्योंकि मसाले वगेरा सब कुछ बहुत ही कम कॉंटिटी में है ओइल बिल्कुल भी नहीं है सब कुछ काट लिया है अंडा भी चील के रख दिया है सब कुछ रेडी थाली भी मैंने किचन में रेडी करके आई हूं जस्ट सौरव का मीटिंग खतम हो जाएगा उसके बाद ही हम लोग खाना खाएंगे लेकिन अभी तक उसका मीटिंग खतम नहीं हुआ तीन बजी उसक टॉइज और किया था क्योंकि वो ना उसका भी थोड़ा थोड़ा सा दात निकल रहा है तो वो ना काटने के लिए कोशिस कर रहा है सब कोटी के मतलो हर एक चीज देखते ही वो दात से पकड़ने का कोशिस कर रहा है सो मुझे लगा कि कुछ ऐसा ओर करती हूं ताकि उसको खेलने में आसानी हो तो यहां पे ना कुछ गिफ्ट है इसमें तीन खिलोना है उसके लिए जो कि मैंने अभी तक अन्बॉक्स नहीं किया है यह सुबह के टाइम पे ही आया है डेलिवेरी तो इसको सैनिटाइज करके मैं ऐसे बस रखी थी तो आज अगर टाइम मिलता है त तो फिर मैं कल जाके डेखनेट लिए देखाऊंगी इसमें ना वही काटने का चीज है जो कि वह खेल सकता है बॉल काइंड ओफ है और भी कुछ कुछ चीज है जिस टाइम पे मैं अन्बॉक्सिंग करूंगी ना उस टाइम पे मैं आप लोगो को दिखाऊंगी ठीक है पर से बैलकीनी में स्रीबले स्टन के आ रही हूं तो ठंडा लग रहा है अगर स्लाइडिंग डोट बंद करके अंदर रहती हूं तो फिर ठीक है पर प्रॉब्लम नहीं लिए लिए बैलकीनी में तो यसी ठंड लग रही है प्रॉब्लम नहीं है तो अब भी जा रहे है शर्मिता के घर पिक्सी को ये गीप्ट देने के लिए सौरव को मैं बोल रही थी कि चलो मेरे साथ क्योंकि मैं अकेला नहीं जाओंगी लास्ट टाइम उनके घर से घर वापस आते टाइम कुट्टे ने अटक किया था हम गोनों को आना इसलिए मैं अर अकेला ड़के मारे उनके घर जानी रही हूं तो मैंने सौरव को साफ साब बोल दिया है कि जब भी मुझे जाना है तुमारे साती में जाओंगी तो अभी सौरव थोरा से प्री है तो इसलिए मैं उसके साथ जाड़ी हूं बाहर ना बहुत ठंड है तो इसलिए मैंने एक स् है कि नहीं लेकिन आप लोगो को टेफिनेटली पता चलेगा क्योंकि वो ना सच में इंचेस में बड़ा हो रहा है तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूं दो तीन दिन बाद उससे मिलूंगी वो तो अपने गिफ्ट देखते इतना जाधा खुश हो जाएगा उचल- अपने दोस्तों कि यह घर तुमारा है और वो घर भी हमारे है और भी कहीं से भी आ सकता है बन चल दो बहुत थेंटे बाद कॉल चल रहा है को अच्छा पिक्सी का है तो यह देखिए पिक्सी तो ऐसा बड़ा हो गया है ना यह देखिए उस दिन जैसे एक हात में आ रहा थ आजना ऐसे उसको दोनों हाथ में पकड़ना पड़ रहा है और इतना ज्यादा मतलग चटपट कड़ा की वह रहा है चंचल बहुत ज्यादा चंचल हो गया है ठीक है देखिए कैसे देख रहा है तिक्सी क्या हुआ तुमारे लिए में खिलोना लाई हूँ ना वेट वेट यह देखिए यह मैंने उसके लिए और किया था यह नहीं यह तो प्रफिका पहले से है लेकिन इससे में यह खेलने ही पादा है कि यह बहुत भाड़ी है की हर्च डखी है तो यह आपे प्रीन खिलोना का एक सेट है किसी सिट्चा पॉस होती का चे शिट्चा पॉस नाम दि नहीं हमें यह सादी तप्ष्ट्प हरता है यह देखो वी तमसेख फूसता है क्या है किसी दो इसको साही पसंद नहीं आया है क्या socker नहीं राइट रेकिन कुछ आप लोको ने शाई नहीं नहीं किया तो आप ही कर देजिएर क कमेंट करतीजिए है कर देजिए साब साज एल एकन को क्लिक कर दीजें, बोल दो सारा सब कुछ, बोल दो, बोल दो, नहीं बोलोगे, और ये तो इसको मैं छोड़ देती हूँ, ठीक है, क्योंकि ये ना बहुत जादा चटपट कर रहा है, ले, घूम पिर के गया वही पे, कामेरा के पास ही गया, अब कामेरा प्रेक मत देना, मैं ऊपड़ा है, चळगया, कैमरा के उपर चडगया, तो ये एक है, गाजट जैसा, और उसके साथ, ये एक है, ये ना थुरा सा भाडी बाद में खेल पाएगा, तो बेसा और बड़ा हो जाएगा, ये थुरा सा भाडी है, इसको आप डंबल समझके, ऐसा ऐसा चबरा बाडी यह और से हलका है यह इसके अभी के लिए है जैसे वह थोड़ा सा षाइज चाहिं had essa ं अभी फट्करे निहाएन पाएगा यही तो पधारिन पाएगा त तो यह Ц interess style मूप महीं नहीं है। जम्हाने बोलत मलत मैं नहीं। लोग निकल गए है जाड़े हैं घर बाहर अब दे सकते आस्मान कितना क्लाउड़ी है और इनके यहां से भी ना मस्त व्यू आता है यह यहां पर मेरे लिए खड़े होके वेट कर रहे हैं कि जल्दी घर चलो जल्दी घर चलो घर जाके अभी बनाओंगी कुछ इविनिंग स्नाक्स खाने के लिए क्योंकि भूब भी लग गई है फिर खाना पिना करके इस और अब दोबाड़ा काम के लिए बैठेगा और मैं थोड़ी सी मेरा इडिटिंग वगेड़ा काम के लिए वह सब कुछ खटम करूंगी वैसे अभी टाइम तो काफी हो गया है घर जाके और कुछ स्नाक्स खाना है मुझे भूक लग रहा है अभी तो कुछी तर बाद तो डिनर ही कर लोगे ना ने नी स्नाक्स काम करवा सके उतना वो मुझे काम करवा लेता है एनिवेस चली अभी चलते हैं हमारे घर ज्यादा क्यामरा में बात नहीं करूंगी नहीं तो नीचे अगर कुटता होगा ना तो फिर सब्टक करेंगा मुझे दबर दस भूक लगी है दुपैर को चावल खाने का हमें आदक है और अभी आजानक से रोटी वो भी सिर्फ दो छोटा-छोटा साइ तो अभी मैं बना डी हूँ चाय तो बन रहा है यहां पर नूडल्स तो इसे बना रही हूँ क्योंकि काफी दिन से नूडल्स पगरे नहीं खाये है तो ऑड़ वाज बोली दिया है कि थोड़ा से नूडल्स बना लो ऑईल वोईल इसमें मत जालो बॉइल काइंड ऑफ बना पानी डालके नूडल्स को अभी बॉइल कर दी हो और मेरे पास जो डॉमिनोस का ओरिगान और चिली प्लेक्स था मैंने वो भी इसमें डाल गया ताकि थोड़ा सा अट्लिस टेस्ट आये और मैगी मसाला तो है इसमें तो यह जैसे थोड़ा सा बन जाएगा मैं सोच्रियों इसको तो इसी सूपी रखोंगी तो अभी इसको ग्यास बंद करके रख दूंगी तो थोड़ा सा और पानी सूप जाएगा और सोड़ा का फिर से और एक मीटिंग चल रहा है उस मीटिंग खतम होने के बाद फिर हम दो में में के एक साथ समका स्नैक्स काएंगे अभी टाइ करते हैं दोनों दूद आज दूद पी के ही सो जाएंगे तो अभी न काफी गड़म है थोरा सा ठंडा हो जाए उसके बाद पीएंगे स्वारब तो इतना गड़म कैसे पी गया पता नहीं कैसे तुमने इतना गड़म हो गया है दूदर मेरा दब से रखा पड़ा हुआ है अब वेट करी हूं कि ठंडा होगा उसके बाद ही पीऊंगी एनिवेज आज का व्लॉग यहीं पर अभी एंट करती हूं और कल मिलते हैं और एक नए व्लॉग के साथ अपते के लिए आप सब लुग बहुत जादा सेफ रहिए हल्दी रहिए हाईजिन रहिए हल्दी खाना अब लुग आप यहापी डेई है और समाइल कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना बिल आइकन को क्लिक कर देना और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कमेंट से याट बनता ही है